के और एनरिक नोकिया ने दो विकेट लिए चार ओवर में पैंसठ रन खर्च करके करके। अब मुंबई इंडियंस ने 235 रनों का लक्ष्य दिया था और दिल्ली कैपिटल्स ने इस मैच में 205 रन ही बना पाई है दिल्ली कैपिटल्स। आठ विकेट के नुकसान पर। पृथ्वी शॉ ने शुरुआत अच्छी देने की कोशिश की, लेकिन डेविड वार्नर का साथ नहीं मिला। वार्नर 10 रन बनाकर आउट हो जाते। पृथ्वी शॉ छियासठ रनों की पारी खेलते हैं, 40 गेंदों का सामना उन्होंने किया, आठ चौके और तीन सिक्स उनके बल्ले से हमें देखने को मिला। अभिषेक पोरेल 31 गेंदों में 41 रन बनाकर आउट हुए हैं। धीमी पारी खेली है, लेकिन उस समय टीम को जिस तरीके की, जिस सिचुएशन की नीड थी, कुछ उसी तरीके की उनकी पारी रही। अगर पृथ्वी शॉ टिके रहते और अभिषेक पोरेल भी अगर टिके रहते तो शायद ये मुकाबला कुछ और होता और हम कह रहे होते कि GLOBAL BHARAT TV ने आपको जो प्रेडिक्शन दी थी वो गलत साबित हुई है। ट्रिस्टन स्टब्स नाबाद लौटे हैं, इकहत्तर रन बनाकर। ट्रिस्टन स्टब्स लगातार दिल्ली के लिए अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, लगातार दिल्ली के लिए वो शानदार बैटिंग कर रहे हैं और इस मुकाबले में 25 गेंदों का सामना किया, इकहत्तर रन उन्होंने बनाए, दो सौ चौरासी की स्ट्राइक रेट, सात सिक्स, सात छक्के ट्रिस्टन स्टब्स ने इस पारी में लगाए। हाँ, पंत एक रन बनाकर आउट हुए, अक्षर पटेल आठ रन बनाकर आउट आउट हुए, ललित यादव तीन रन बनाकर आउट हुए, कुशाग्रा कुमार कुशाग्रा गोल्डन डक, जाई रिचर्डसन दो गेंदों में दो रन बनाकर आउट हुए हैं। तो आखिरी ओवर में गेराल्ड कॉट्जे ने चार विकेट ले लिए, तीन विकेट लिए आखिरी ओवर में। गेराल्ड कॉट्जे का जो स्पेल था वो बहुत मामूली जा रहा था इस मैच में, लेकिन अंतिम ओवर में जिस तरीके से अंतिम ओवर इस मैच में दोनों ही पारी में मुंबई इंडियंस के नाम रहा है। पहली पारी में रोमारियो शेफर्ड ने लगा दिए थे बत्तीस रन और यहां पर यानी जब दिल्ली कैपिटल्स बल्लेबाजी कर रही थी तब गेराल्ड कॉट्जे ने शानदार गेंदबाजी की, हालांकि पुछल्ले बल्लेबाजों को, टेल एंडर्स को उन्होंने आउट किया, लेकिन देखिए एंड ऑफ the day आंकड़ों में यही जाएगा कि इस मैच के top wicket taker Gerald Coetzee रहे। उन्होंने चार सफलताएं दिलाई टीम को, चार ओवर का उनका स्पेल रहा, चौंतीस रन उन्होंने खर्च किए, चार विकेट लिए। जसप्रीत बुमराह, क्या गजब की गेंदबाजी की है जसप्रीत बुमराह ने, चार ओवर में बाईस रन, सिर्फ बाईस रन, और उन्होंने दो सफलता जो है मुंबई इंडियंस को दिलाई। आकाश मधवाल थोड़े से महंगे साबित हुए, चार ओवर में पैंतालीस रन खर्च किए, लेकिन विकेट का कॉलम उनका खाली रहा है। रोमारियो शेफर्ड के लिए दिन बेहद शानदार रहा, उन्होंने एक विकेट हासिल किया चार ओवर में के उनके स्पेल में चौवन रन उन्होंने हालांकि खर्च किया। ये वही बात हो गई कि जितने रन उन्होंने बनाए उतने उन्होंने लुटा दिए, लेकिन पता था जब वो रन लुटा रहे थे तब भी साफ हो गई थी ये बात कि मुंबई इंडियंस यहां से मुकाबला हारेगी नहीं। हालांकि ट्रिस्टन स्टब्स नामक एक खतरा मौजूद जरूर था मैदान पर, लेकिन ये बात ऑलमोस्ट तय हो गई थी कि मुंबई इंडियंस इस मुकाबले को अभी यहां से गवाएगी नहीं, क्योंकि सिर्फ ट्रिस्टन स्टब्स ही थे और सिर्फ एक अकेला बल्लेबाज जब रह जाता है तब मामला जो है वो ऑलमोस्ट फंसा हुआ ही रहता है, उसमें जीतना लगभग लगभग इम्पॉसिबल सा नजर आता है। वो बात अलग है, कई बार हमने देखा है मैक्सवेल की वो पारी अफगानिस्तान के खिलाफ वर्ल्ड कप में, ऐसे मौके बहुत कम ही बनते हैं।
अमूमन यही होता है कि आपको कम से कम दो से तीन बल्लेबाज आने बाकी हो और एक बल्लेबाज आक्रामक अंदाज में खेले तो जाके आप मैच जीतते हो। आ, उसके बाद अगर आप देखें मोहम्मद नबी भी विकेटलेस रहे, दो ओवर में सत्रह रन उन्होंने खर्च किए और पीयूष चावला दो ओवर में बत्तीस रन उन्होंने खर्च किए हैं और वो भी विकेटलेस रहे, यानी उनका विकेट का कॉलम जो है वो खाली रहा। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में मैच नंबर 20 में बने कुल चार सौ उनतालीस रन और इस चार सौ उनतालीस रनों में चार दो सौ चौंतीस रन जो है वो बने हैं मुंबई इंडियंस के बल्लेबाजों द्वारा और 205 रन दिल्ली कैपिटल्स के बल्लेबाजों ने बनाए हैं। इस मैच को मुंबई इंडियंस ने जीत लिया है। सीजन 17 यानी आईपीएल 2024 की पहली जीत, तीन मुकाबलों में मुंबई को हार मिली थी जिसमें से घर में भी मुकाबला हारी थी मुंबई की टीम, लेकिन अपने घर में जीत का खाता जो है वो शुरू कर दिया है। और इसमें जीत का जो सबसे बड़ा हीरो है वो है रोहित शर्मा। रोहित शर्मा इसीलिए जीत के सबसे बड़े हीरो है क्योंकि आज मैदान पर हमने देखा कि रोहित शर्मा किस तरीके से लीड कर रहे थे, हार्दिक पांड्या भी उनसे बातें कर रहे थे, रोहित शर्मा फील्ड भी सेट कर रहे थे, हार्दिक पांड्या को भी समझा रहे थे। आज ऐसा लग रहा था कि मुंबई इंडियंस का जो मैनेजमेंट है वो उनकी अक्ल जो है वो ठिकाने आ गई है, हार्दिक पांड्या की अक्ल ठिकाने आ गई है, टीम मैनेजमेंट की अक्ल ठिकाने में आ गई और रोहित शर्मा को जो रिस्पेक्ट वो डिजर्व करते हैं वो रिस्पेक्ट भी कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत झलक हमें देखने को मिली। रोहित शर्मा को, रोहित शर्मा फील्ड भी सेट कर रहे थे, हार्दिक पांड्या को भी समझा रहे थे। अंतिम ओवर से पहले भी रोहित शर्मा को देखा गया वो हार्दिक पांड्या को कुछ समझा रहे थे, हार्दिक पांड्या उनसे राय मशवरा भी ले रहे थे, उनसे चीजें भी पूछ रहे थे और रोहित शर्मा जो बता रहे थे कुछ उस तरीके से उसे वो इंप्लीमेंट करने की कोशिश भी कर रहे थे। ये एक बड़ा रीजन है। दूसरा रीजन जो बड़ा जो बड़ा फैक्टर है जीत का, वो रोहित शर्मा ने जो जिस तरीके से शुरुआत दिलाई थी, रोहित शर्मा ने पारी का आगाज जिस तरीके से किया था, पहले छह ओवर में ही मैच जो है वो दिल्ली कैपिटल्स के पाले से बाहर चले गई थी। रोहित शर्मा ने उनचास रनों की पारी खेली, अर्धशतक से वो चूक गए, लेकिन हम सब जानते हैं रोहित शर्मा अर्धशतक या शतक के लिए नहीं खेलते, वो टीम के लिए खेलते हैं। आप लोगों के कमेंट्स भी लेंगे हम, तो कमेंट्स भी करिए आप लोग इस मैच में आप लोगों को क्या लगता है कि किसने दिल्ली कैपिटल्स के लिए काम खराब किया और किसकी वजह से मुंबई इंडियंस से मुकाबला जीती है। अपनी राय आप लोग हमें जरूर दे दीजिए। ग्राफिक्स के माध्यम से तमाम जानकारी और तमाम चीजें हम आपको बताएंगे, बताते रहेंगे और लगातार लाइव सेशन लेकर आते रहेंगे आप लोगों के बीच में। आईपीएल 2024 का मैच नंबर 20 ये खेला गया और ये मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला गया और इस मैच में मुंबई इंडियंस ने पहले बल्लेबाजी की और पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ चौंतीस रन लगा दिए। दो सौ पैंतीस रनों का लक्ष्य था दिल्ली कैपिटल्स के लिए और दिल्ली कैपिटल्स इस लक्ष्य के बोझ तले ऐसी दबी कि जीत तो खैर बहुत दूर नजर आ रही थी और हम लगातार आपको प्रेडिक्शन के माध्यम से ये बता रहे थे, बता चुके थे, आज भी बताया था और जो पिच रिपोर्ट हमने करी थी उसमें भी हमने आपको बताया था कि मुंबई इंडियंस इस मुकाबले को जीत सकती है।
चांसेस बहुत ज्यादा है। चांसेस इसलिए भी ज्यादा है क्योंकि तीन मुकाबले हारने के बाद मुंबई इंडियंस इस मुकाबले में मुंबई इंडियंस ने कदम रखा था। अब इस मुकाबले को जीतने के बाद पॉइंट्स टेबल में भी बड़ी हलचल हमें देखने को मिली है। इस मैच से पहले मुंबई इंडियंस दसवें नंबर पर थी और दिल्ली कैपिटल्स नौवें नंबर पर थी। इस मैच के बाद दिल्ली कैपिटल्स दसवें पर चली गई है और मुंबई इंडियंस आठवें नंबर पर आ चुकी है। मुंबई इंडियंस चार मैचों में एक जीत और तीन हार के साथ अब आठवें नंबर पर पहुंच चुकी है और दसवें नंबर पर दिल्ली कैपिटल्स। बाकी टॉप आठ, टॉप सात में कोई बदलाव नहीं है। बाकी आरसीबी, मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स, बस इन तीनों का ही जो पोजीशन है वो चेंज हुआ है। तो सातवें नंबर पर अब मुंबई इंडियंस, आठवें नंबर पर मुंबई इंडियंस आ चुकी है, दसवें पे दिल्ली कैपिटल्स और नौवें पर आरसीबी है। अगर हम टॉप चार की बात करें, क्योंकि मैटर तो वही करता है भाई, टॉप चार में कौन है और टॉप चार में कौन रहेगा, बस उसी का पूरा खेल है। बाकी तो छह टीमें बस यहाँ पे क्या कहते हैं वो आ, कोटा पूरा कर रही है अपना, क्योंकि अगर आप टॉप चार में फिनिश नहीं करते हो तो फिर तो आप खिताबी जंग से बहुत दूर हो, प्लेऑफ से आप बहुत दूर हो। तो पहले नंबर पर आरआर है, चार मुकाबले खेले और चारों में जीत हासिल हुई है। कल भी क्या शानदार जीत राजस्थान रॉयल्स को मिली है आरसीबी के खिलाफ। दूसरे नंबर पर केकेआर है और केकेआर की टीम तीन मुकाबलों में तीन मैच जीत चुकी है। दूसरे नंबर पर है सीएसके, चार में दो जीत दो हार, और एलएसजी तीन में दो जीत और एक हार है। तो टॉप चार में आरआर, केकेआर, सीएसके और एलएसजी। तो पॉइंट्स टेबल पर काफी हलचल हमें देखने को मिला है और काफी कुछ इस मैच में हमें जो है मैच में काफी रोमांच देखने को मिला। आखिरी ओवर में हमने दोनों ही पारी में, फर्स्ट इनिंग में भी आखिरी ओवर में काफी रोमांचक हमें माहौल और दृश्य देखने को मिला। रोमारियो शेफर्ड ने चार सिक्स लगा दिए थे आखिरी ओवर में, दो चौके थे, कुल बत्तीस रन बनाए थे उन्होंने उस ओवर में। और जब दिल्ली कैपिटल्स बल्लेबाजी कर रही थी तब आखिरी ओवर में हमें चार विकेट जो है वो देखने को मिला। तो गेराल्ड कोटजे के नाम रहा आखिरी ओवर ये वाला। और जो मुंबई इंडियंस बल्लेबाजी कर रही थी तो वहां पर रोमारियो शेफर्ड ने बत्तीस रन बनाकर महफिल लूट लिया था। तो मैच की दोनों पारियों में आखिरी ओवर मुंबई इंडियंस के नाम रहा और आखिरी जो आप कह सकते हैं कि लास्ट लाफ वो मुंबई इंडियंस के ही टीम के नाम रहा। मुंबई इंडियंस ने ये मुकाबला जीत लिया है। इस मुकाबले को मुंबई इंडियंस ने बहुत अच्छी तरीके से जीता, हालांकि और बड़ी मार्जिन हो सकती थी, मुंबई इंडियंस और बड़े मार्जिन से जीत सकती थी, लेकिन वो ट्रिस्टन स्टब्स नामक तूफान था जिसने मुंबई को बड़ी जीत हासिल करने नहीं दिया। मुंबई इंडियंस इस मुकाबले को उनतीस रन से जीतती है। मुंबई इंडियंस ने तीनों ही डिपार्टमेंट में अच्छा किया आज के दिन इस मुकाबले में, चाहे वो बल्लेबाजी हो, चाहे वो गेंदबाजी हो, चाहे फील्डिंग हो। और एक और डिपार्टमेंट में ऐड करना चाहूंगा, क्योंकि मैं मुंबई इंडियंस का फैन हूं, रोहित शर्मा का फैन हूं, तो रोहित शर्मा के प्रति जो बिहेवियर है उसमें भी आज थोड़ा सा बेहतर बिहेवियर हमें देखा, हमने देखा मैदान में, मैच में हमने थोड़ा सा बेहतर बिहेवियर देखा रोहित के प्रति, और इसका नतीजा देखिए, रोहित शर्मा अगर अपने इनपुट देंगे तो no matter how good Hardik Pandya is, no matter Hardik Pandya का पिछला रिकॉर्ड कैसा है गुजरात टाइटंस के साथ जब वो थे, उन्होंने दो सीजन में दोनों फाइनल खेले, एक जिता दिया, चाहे टीम कैसी भी हो, टीम अच्छी हो चाहे बुरी हो, लेकिन रोहित शर्मा अपने इनपुट देंगे तो मुंबई इंडियंस अच्छा करेगी, मुंबई इंडियंस शानदार करेगी, मुंबई इंडियंस जीतेगी, मुंबई इंडियंस यहां से खिताब भी जीत सकती है। आप लोग कमेंट करके बताइए, क्योंकि मुंबई इंडियंस ने ऐसा किया हुआ है, हालांकि वो रोहित शर्मा की कप्तानी में किया था, लेकिन मुंबई इंडियंस यहां से भी खिताब जीत सकती है। जीत की बोहनी जो है वो हो चुकी है, जीत की शुरुआत हो चुकी है, जीत की पटरी पर मुंबई इंडियंस आ चुकी है। बहरहाल मैच पर दोबारा आ जाते हैं। मैच नंबर 20 मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला गया और इस मुकाबले में टॉस हारकर पहले मुंबई इंडियंस ने बल्लेबाजी की। 234 रन मुंबई इंडियंस ने लगा दिए स्कोरबोर्ड में और मुंबई इंडियंस के लिए तिलक तिलक वर्मा और सूर्य कुमार यादव को अगर आप छोड़ दें तो बाकी सभी बल्लेबाजों ने योगदान दिया। फिर चाहे वो ओपनिंग में ईशान किशन हो, रोहित शर्मा हो, टिम डेविड ने फिनिश फिनिशिंग टच दी, रोमारियो शेफर्ड ने, फिनिशर क्या होता है, फिनिशर का रोल क्या होता है, यह रोमारियो शेफर्ड ने आज डिफाइन कर दिया है। छह गेंद, दस गेंदें कुल उन्होंने खेली, जिसमें से जो आखिरी छह गेंदें खेली वो हर एक बॉल चौके बाउंड्री के पार गई है। बत्तीस रन आए आखिरी ओवर में, और ऐसा जरूरी नहीं है कि हर एक जो फिनिशर हो वो आखिरी की छह गेंदों में इसी तरीके की फिनिश करे, लेकिन।